हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका एडिटोरियल एनालिसिस के वीडियो में, जिसमें हम लोग हिंदू के सारे इंपॉर्टेंट editorials को देखते हैं और Indian Express के भी editorials को देखते हैं। पर आज Indian Express में अगर आप देखिएगा तो सिर्फ एक ही एडिटोरियल है देखने लायक, तो इसको इसीलिए हम लोग सिर्फ एक ही एडिटोरियल को इंक्लूड करेंगे। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि यूट्यूब का अगर आप नोटिफिकेशन देखिएगा तो सभी के पास हर एक वीडियो के, के जो नोटिफिकेशन है वो जान ही रहे हैं। तो इसके लिए आपको दो काम करना होगा। सबसे पहला काम, आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जब भी, भी हम लोगों के चैनल को आपने सब्सक्राइब किया है तो, ठीक है। तो बेल आइकन को प्रेस करके आप ऑल नोटिफिकेशन को अगर क्लिक करेंगे तो सारे नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ जो मैं आपका कहना चाहता हूँ कि आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। आप यहाँ नाम देख सकते हैं टिप्स फॉर UPSC, ठीक है। तो at the rate tips for UPSC लिखेंगे तो आपको UPSC PSC corridor का जो चैनल है वहाँ मिल जाएगा। और वहाँ पे फिर आपको अगर आप देखिएगा तो टेलीग्राम के नोटिफिकेशन सारे आते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। जैसे यूट्यूब के नोटिफिकेशन मिस आउट हो जाते हैं पर टेलीग्राम के नोटिफिकेशन सारे आते हैं, तो वहाँ पर आपको जैसे ही वीडियो कोई भी नहीं डलेगी तो आपको तुरंत से पता चल जाएगा, ठीक है। तो इतना इन्फॉर्मेशन ध्यान रखिए, क्योंकि यूट्यूब का नोटिफिकेशन का दिक्कत आ रहा है तो इसलिए मैंने सोचा ये पहले बता देता हूँ। तो चलिए अब हम लोग कोट को देखते हैं। तो हमारा जो कोट है यह विजय ने भेजा है, तो thank you thank you so much Vijay. और बाकी लोगों से भी रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप लोग भी कोट को भेजते रहिए। तो हमारा कोट है, it's a slow process but quitting won't speed it up. तो सिंपल सी बात है, अगर आप कोई भी चीज़ के लिए मेहनत करते हैं और स्पेशली अगर आपका जो ड्रीम है वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है तो उस केस में समय ज़्यादा लगता है और काफ़ी धीरे प्रोसेस होता है, ठीक है। कभी-कभी होता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में हो जाए, कभी-कभी होता है चार अटेम्प्ट में हो जाए, कभी-कभी छः अटेम्प्ट भी लग जाते हैं, ठीक है। तो इसको UPSC के पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो इतना सारा समय लगता है, तो इसलिए ये स्लो प्रोसेस है। और समय के साथ जितना आप इंप्रूवमेंट धीरे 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 दिखाते हैं उसी के बेसिस पर आपका आगे का जो, जो जर्नी है वो धीरे धीरे ईज आउट होता है और फाइनली आप डेस्टिनेशन तक पहुँच पाते हैं। तो इसीलिए आपको मेहनत करते रहना है क्योंकि स्लो प्रोसेस है और मेहनत करना है, इस बीच में क्विट नहीं करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्विट करने से कुछ नहीं होगा, क्विट करने से आप अपने ड्रीम को खो दोगे, ठीक है। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर कोट को ध्यान में रखिए। अब हम लोग एडिटोरियल को स्टार्ट करते हैं। तो आज जैसा जानते हैं कि आज के दिन ही एक साल पहले हम लोगों ने देखा था कि जो आर्टिकल 370 है उसको एबॉलिश कर दिया गया था और इसके बाद ही हम लोगों ने देखा था कि जम्मू एंड कश्मीर स्टेट को रीऑर्गेनाइज कर दिया गया था, ठीक है। और साथ के साथ उनका जो स्पेशल स्टेटस था उसको भी एब्रोगेट कर दिया गया था। तो ये ये जो टोटल चीज़ें हैं इसके एक साल हो चुके हैं। तो जैसा कि हम लोगों ने कल देखा था कि कल तो टोटल तीन आर्टिकल्स थे जो कि आर्टिकल 370 और कश्मीर इशू के ऊपर में ही थे। तो आज भी उसी तरह तीन आर्टिकल्स आपको दिखेंगे जो कश्मीर इशू के ऊपर में है। तो दो जो स्टार्टिंग के आर्टिकल्स हैं, पहला वाला आर्टिकल बहुत बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है क्योंकि इसमें एक बहुत सारे कश्मीरीज ने किस तरह से इंडिया के इंटीग्रेशन में और इंडिया के डेवलपमेंट में मदद किया है और खासकर कश्मीर के इंटीग्रेशन में हमारी कंट्री के साथ मदद किया है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। तो इसको यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बताया है और इसको हम लोग as a as an inspiration भी एक तरह से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला आर्टिकल, ये वाला एडिटोरियल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर सेकंड वाला जो एडिटोरियल है जो आर्ट, मतलब कश्मीर इशू पे ही है, वो मदन बी लोकुर जी द्वारा लिखा गया है, तो वो भी बहुत ही बेहतरीन एडिटोरियल है। उसमें यहाँ उसमें अगर आप देखिएगा तो प्रिवेंटिव डिटेंशन और हाउस अरेस्ट और इन सब चीज़ों के बारे में बातचीत की गई है। और साथ के साथ हम लोग जानते हैं कि इंटरनेट जैसे सस्पेंडेड है वहाँ पे, तो उसके बारे में भी बात किया उन्होंने, तो वो भी अच्छा आर्टिकल है। और उसके बाद जो तीसरा आर्टिकल है वो हम लोग देखेंगे कि उसमें पॉजिटिव्स बताए गए हैं आर्टिकल 370 के हटाए जाने का, और वहाँ पे आपको गवर्नमेंट का थोड़ा पर्सपेक्टिव मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक बैलेंस्ड हमारे पास तीनों आर्टिकल को पढ़ेंगे ना तो, तो हमारा एक बैलेंस्ड अप्रोच बन जाएगा रिगार्डिंग कश्मीर एंड आर्टिकल 370, ठीक है। तो इसलिए तीनों आर्टिकल्स को आप लाइन बाय लाइन में करूँगा और एक बार आप देखेंगे तो आपको खुद ब खुद अच्छा लगेगा और बहुत अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग भी हो जाएगी। अब Indian Express में भी एक एडिटोरियल था इसी के ऊपर में, तो उसको चूंकि इतना सारा तीन आर्टिकल हम लोग देख ही रहे हैं तो उसको डिस्कस करने का कोई बेनिफिट नहीं है, तो उसको हमने मैंने छोड़ दिया है। तो चलिए अब इस एडिटोरियल को हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे आप टाइटल देख सकते हैं, rekindle Kashmir's lost and reconnect, ठीक है, रियल रिकनेक्ट। तो यहाँ पे इसी चीज़ की डिस्कशन की गई है कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो कोशिश कर रही है कि जो भी कश्मीर के लोग हैं उनके जो हार्ट्स हैं उनको एक तरह से जीतें, उनके मतलब दिमाग के ऊपर भी एक तरह से जीत हासिल करें, और उसके लिए कई सारे स्टेप्स भी लिए जा रहे हैं। पर यहाँ पे जो स्ट्रैटेजी एक बनानी चाहिए वह यहाँ इनके द्वारा, राइटर के द्वारा कहा जा रहा है कि यहाँ पे अगर पास्ट को रिविजिट किया जाएगा तो उससे हम लोगों को एक बेहतरीन स्ट्रैटेजी मिल जाएगी, ठीक है। तो उसी में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे जो एक पर्सनल्स हैं या इंडिविजुअल्स हैं उनका यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूशन देखा गया है कि किस तरह से उन्होंने कश्मीर के डेवलपमेंट में और साथ के साथ कश्मीर का जो इंटीग्रेशन है इंडिया के साथ उसमें किस तरह से मदद किया है। तो इसको हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने वही बताया है कि कैसे एक साल हो गया हुआ है यहाँ पे स्टेट जम्मू एंड कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन हुए हुए, साथ के साथ उसका स्पेशल स्पेशल स्टेटस जो था हटा दिया गया, एब्रोगेट कर दिया गया। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि गवर्नमेंट ने कई सारे स्टेप्स लिए हैं जिससे जो लोग हैं कश्मीर के उनका दिल जीता जा सके, ठीक है। पर यहाँ पे वही बात है कि अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो यहाँ पे ये पर्टिकुलर एक स्टेप ले लिया तो इससे दिल जीत लिया जाएगा, यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट करने की और भी ज़्यादा ज़रूरत है और वहाँ के लोगों को और भी ज़्यादा सेफ फील कराने की ज़रूरत है, तभी जाके जो यहाँ पे एक तरह से वहाँ के लोगों का हार्ट और माइंड जीतने की बात कही जा रही है ये हो पाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, इन्होंने जो बोला है कि हम लोगों को पास्ट को देखना चाहिए, तो पास्ट को इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस किया है और इसको मैं स्टोरी के फॉर्म में ही आपको बताऊंगा जिससे आपका आपको जो है वो मतलब रिटर्न ज़्यादा अच्छे तरीके से हो सके। तो सबसे पहले अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे ऑपरेशन जिब्राल्टर से रिलेटेड इन्होंने बताया है, ठीक है। तो ऑपरेशन जिब्राल्टर क्या है मैं आपको बाद में, बाद में बताता हूँ, पहले हम लोग स्टार्टिंग इसका देख लेते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है अगस्त 5 1965 सेम डेट को हम लोगों ने देखा था कि दो कश्मीरी गुज्जर्स ने क्या किया था, उन्होंने पाकिस्तान का जो डीवीएस एक कॉन्स्पिरेसी था वैली में कि वहाँ पे वो अनरेस्ट क्रिएट करना चाहते थे और अनरेस्ट क्रिएट करने के लिए ही यहाँ पे उन्होंने ऑपरेशन जिब्राल्टर को एक तरह से अंजाम देने की कोशिश की थी, ठीक है। तो आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया ऑपरेशन जिब्राल्टर क्या है। तो यहाँ पे दो कश्मीरी गुज्जर्स के कारण ही इसको प्रिवेंट कर किया जा पाया था। तो उन दो कश्मीरी गुज्जर्स का क्या नाम है, तो मोहम्मद दीन और वाजिर मोहम्मद, ठीक है। तो इन दोनों का नाम आप ध्यान में रख सकते हैं। और यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से हेल्प किया था इंडियन गवर्नमेंट को, जिससे उन्होंने पाकिस्तान का जो इन्फिल्ट्रेशन है उसको एक तरह से कर्टेल डाउन कर पाए थे, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं एक तो चीज़ ये हो गई। और इन दो कश्मीरी लोगों के कारण ही क्या हुआ था, पाकिस्तान का जो ऑपरेशन जिब्राल्टर है वो तो फेल हुआ ही था। इसके अलावा यहाँ पे एक फंडामेंटल बिलीफ भी देखा गया था कि किस तरह से कश्मीरी जो लोग हैं वह इंडिया के गुडनेस और ग्रेटनेस पे बिलीव करते हैं, ठीक है, और फेथ रखते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई।
तो हमें इनके कंट्रीब्यूशन को याद रखना होगा अभी के प्रेजेंट सिनेरियो में भी, क्योंकि एक तरह से देख सकते हैं इन दो कश्मीरी लोगों के कारण ही हम समझ सकते हैं कि एक पाकिस्तान का इतना बड़ा इन्फिल्ट्रेशन को एक तरह से कर्टेल डाउन किया जा पाया। और साथ के साथ यहाँ पे जो आइडिया है कि इंडिया इन कश्मीर, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आइडिया एक तरह से आगे चल के इनकरेज होता है। तो इसीलिए हमें ज़रूरत है कि इस, इन, इनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है इसको हम लोग ध्यान में रखें, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में देखिएगा तो यह एक तरह से फॉरगॉटिंग और अनसंग बन जाते हैं इन जो भी इनका कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो ये एक चीज़ हो गई। फिर इसके बाद एक और स्टोरी इन्होंने बताया है बारामूला के मकबूल शेरवानी के द्वारा बताया गया है। तो इनका अगर आप कंट्रीब्यूशन देखिएगा तो 1947 में इन्होंने हेल्प किया था कि पाकिस्तान बैक जब ट्राइबल इन्वेडर्स आए थे जो कि श्रीनगर की तरफ मार्च कर रहे थे बारामूला से, तो इन्होंने इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को बताया था कि उनके अराइवल के बारे में। अब बाद में क्या हुआ था कि बाद में जो भी वहाँ पे ट्राइबल्स जो इन्वेडर्स थे उन्होंने इनको ढूंढा था, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा उनको टॉर्चर किया, उनको शॉर्ट किया, क्रूसीफाई कर दिया, मतलब बहुत तड़पाया इनको। पर फिर भी इनके अंतर्गत देख सकते हैं कि इनका हमेशा से जो आखिरी इवन वर्ड्स जो इन्होंने बोला वो यह बोला था कि मुस्लिम सिख एहतियात जिंदाबाद, मतलब victory for the unity of Sikh Hindus and Muslims. तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट इनका कंट्रीब्यूशन रहा है, ठीक है। तो मकबूल शेरवानी जी का भी नाम हम लोग याद रख सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ देखिएगा तो इनका कॉन्ट्रीब्यूशन जो है यहाँ पे महात्मा गांधी जी ने भी अपने प्रेयर मीटिंग में बोला था कि किस तरह से इनका जो मैट्रिडम है यहाँ पे हम लोगों हम जो जो जितने भी लोग हैं जैसे हिंदू हो, सिख हो, मुस्लिम हो या किसी भी अदर अदर कम्युनिटी के हों, तो इनको हम लोगों को प्राउड होना चाहिए इनके कॉन्ट्रीब्यूशन और इनके मैट्रिडम पे। तो आप देख सकते हैं कि इनका कॉन्ट्रीब्यूशन कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद कश्मीर के एक प्रिंसिपल का नाम यहाँ पे इन्होंने लिया है और इनका नाम है आ, आ, मिस महमूदा अली शाह, ठीक है। तो अब इनका अगर आप देखिएगा तो इन्होंने माइनर एक्ट ऑफ रिबेलियन को एक तरह से फेस किया था और इसको उन्होंने कर्टेल भी किया था। तो कैसे किया था, तो हुआ क्या था कि इनके इनका जो स्कूल था तो वहाँ पे अगर आप इनका स्कूल नहीं कॉलेज था, ठीक है, वुमेन्स कॉलेज में थे, बेसिकली लोकल वुमेन्स कॉलेज की ये प्रिंसिपल थी। तो इनका क्या था कि वहाँ पर जो एक स्टूडेंट था वो बेसिकली पाकिस्तान जिंदाबाद चिल्ला रहा था, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने फिर वो मतलब नीचे उतर के गए बहुत सारे फेलो स्टूडेंट्स के साथ में और घुमा के थप्पड़ मारा उन जो भी मतलब लड़की थी जो एक तरह से इस तरह की आवाज़ें उठा रही थी। और उसके बाद वही है कि पिन ड्रॉप साइलेंस हो गया था और फिर वो वापस से अपने चेंबर को लौट गई थी। तो इन्होंने क्या किया था, तो मिस शाह का आप एक तरह से देख सकते हैं कि इनकी पर्सनैलिटी कितनी एग्जाम्पलीफाइड थी और इन्होंने अपने अपना, अपना जो एक कैरेक्टर था तो उसको बनाए रखा और साथ के साथ यहाँ पे उन्होंने दिखाया कि किस तरह से कश्मीरी वुमेन एम्पावर्ड हैं, ठीक है, ये चीज़ पहले शो की और साथ के साथ वो एक तरह से सपोर्ट करती हैं इंडिया का, जो मतलब यहाँ पे इंडिया किस तरह से उनके लिए एंडेयर्ड है और साथ के साथ कश्मीरीज किस तरह से इंडिया को पसंद करते हैं, तो ये भी इन्होंने शो करने की कोशिश की। तो यहाँ पे तीन लोगों का हम लोगों ने कॉन्ट्रीब्यूशन देख लिया। इसके बाद अगर आप देखिएगा तो एक और बहुत ही अच्छी अच्छी खासी स्टोरी यहाँ पे इन्होंने बताई हुई है रिगार्डिंग सोवियत बॉन्ड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब कोल्ड वॉर का एरा चल रहा था 1955 के आसपास में और उस समय सिचुएशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रिम हो गई थी। तो उस टाइम पे क्या था कि एंग्लो अमेरिकन ब्लॉक को अगर आप देखिएगा तो वो इंडिया के ऊपर में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बना रहा था कि जम्मू एंड कश्मीर में प्लेबिसाइट कराया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात आ गई कि प्लेबिसाइट वहाँ पे अगर देखिएगा तो वहाँ पे उतना ज़्यादा भी आसान नहीं था, क्योंकि उस टाइम उस समय अगर आप देखिएगा तो कुछ भी हो सकता था, कुछ कहा नहीं जा सकता, कुछ गारंटी नहीं थी, ठीक है। तो ये एक चीज़ हो गई। तो उस टाइम पे अगर आप देखिएगा तो सेक्रेटरी ऑफ कम्युनिस्ट पार्टी थे, आए थे of of the Soviet Union, India में आए थे, उन्होंने विजिट किया था और साथ के साथ प्रीमियर भी आए थे। तो सेक्रेटरी कौन थे, तो सेक्रेटरी का नाम था निकिता निकिता क्रुश्चेव, तो ये थोड़ा रशियन नेम है इसलिए थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है प्रोनाउंस करने में, और साथ के साथ निकोलाई बुलगानिन, तो इन दोनों का आपने देखा, इन दोनों ने विजिट किया। तो नेहरू जी ने यहाँ पे इंसिस्ट किया था उनको कि वो दोनों श्रीनगर को विजिट करें और वहाँ का दीन दीनानाथ जो ओपेरा है वहाँ पे जाके वहाँ पे देखें। तो अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो जब उन्होंने जाके विजिट किया था श्रीनगर को दोनों ने, और वहाँ पे देखा था फिर जो भी वहाँ का ओपेरा वगैरह था जो कि इंपेरियलिज्म और सोशलिज्म के क्लैश के बीच में एक तरह से उनका था वो शो, तो आप देख सकते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुए थे और इतना ज़्यादा इंस्पायर हुए कि उन्होंने बाद में चलकर जम्मू एंड कश्मीर को इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया के तौर पर रिकोगनाइज किया था। और साथ के साथ हम लोग ये भी जानते हैं कि किस तरह से उन्होंने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में मतलब हमेशा इंटरवीन करके वीटो किया है कश्मीर इशू पे, और हमारा एक तरह से देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा खासा एक अच्छे फ्रेंड बनकर हमारे सामने खड़े हुए थे। तो ये भी एक कंट्रीब्यूशन हम लोगों ने देख लिया किस तरह से श्रीनगर के ओपेरा ने कंट्रीब्यूट किया। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो और भी जो इंडिविजुअल्स है जैसे नदीम है, तो नदीम के द्वारा ही पता चल पाया था पूरे वर्ल्ड को कि कश्मीर की प्लाइट क्या है। फिर इसके बाद आप देख सकते हैं कि गुलाम रसूल संतोष जी हैं, तो इनके द्वारा बताया गया कि किस तरह से कश्मीर का यूनिक सिंक्रेटिक कल्चर जो है वो एक तरह से सामने को आता है और इनके पेंटिंग से ही ये चीज़ें रिफ्लेक्ट होती थी, क्योंकि इनके पेंटिंग जो है वो ग्लोरीफाई करते थे सूफी और टैंट्रिक थॉट्स को। तो आप देख सकते हैं कि इनका भी कॉन्ट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा रहा है कश्मीर को वर्ल्ड लेवल पर एक तरह से एक तरह से प्रोनाउंस करने में एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है। और यहाँ पे जो भी प्रोनाउंसमेंट होता था वो एक तरह से बताता था कि किस तरह से इंडिया का पार्ट ही है कश्मीर, ठीक है। तो ये फ्यूजन को बेसिकली दिखाने का काम करता था। अब सॉरी, uh, अब यहाँ पे देखिए फिर आगे नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है बांग्लादेश वॉर के बारे में बता रहे हैं। तो बांग्लादेश वॉर के टाइम पे भी अगर आप देखिएगा तो एक एडिटर थे और साथ के साथ वो बाद में चलकर पार्लियामेंटेरियन भी बने। तो शमीम अहमद शमीम के बारे में बताया गया है कि किस तरह से ये सैटरिकल प्रोज वगैरह को लिखते थे अपने न्यूज़पेपर आईना में, और इससे एक तरह से ये दिखाते थे कि किस तरह से इंडियन डेमोक्रेसी जो है वो एक तरह से दिखाता दिखाता है कि कितना ज़्यादा स्ट्रेंथेंड है, और उसका जो इम्पैक्ट होता था वो कोई भी यहाँ पे जो इंडियन डिप्लोमेट का जो स्पीच होता था यूनाइटेड नेशन में नेशन में उससे भी ज़्यादा एक तरह से इंपॉर्टेंट उसका इम्पैक्ट होता था। तो यहाँ पे आप इनका भी कंट्रीब्यूशन देख सकते हैं। इसके बाद इन्होंने डिस्कशन किया है एक पुलिस चीफ के बारे में भी, जो कि जम्मू एंड कश्मीर के हिस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा नामी हैं और जाने जाते भी हैं। तो आप देख सकते हैं पीर गुलाम हसन शाह के बारे में बताया जा रहा है कि किस तरह से उन्होंने जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट और कश्मीर अल फतह को एक तरह से उन्होंने उसका मतलब कमर तोड़ दी थी एकदम से, और वही है कि फिर वहाँ वहाँ के जो एरिया के लोग हैं उनको बचाने का काम किया था, ठीक है। और उनकी मेहनत के कारण ही कोई भी पाकिस्तानी इंस्पायर्ड ऑपरेटिव जो था वो एक तरह से फ्री हैंड नहीं यूज़ कर पाया था कश्मीर के अंतर्गत। और आप देख सकते हैं कि इनका इनका भी कंट्रीब्यूशन एक वहाँ पे पीस और ट्रैंक्विलिटी मेंटेन करने में कितना इंपॉर्टेंट रहा है। तो हम लोगों ने सारे एग्जाम्पल्स देख लिए। अब हम लोगों के पास यहाँ पे बात आती है कि आखिर हम लोग इस एग्जाम्पल को कैसे इस्तेमाल करें जिससे कश्मीर का बेटर इंटीग्रेशन हो सके इंडिया के साथ में। तो इनका यही कहना है कि एग्जीक्यूटिव का जो ये डिसीजन है इससे रिलेटेड जितने भी चैलेंजेस है वो ऑलमोस्ट अब देख सकते हैं कि वो ओवर हो चुका है। और जो आर्टिकल 370 की बात आ रही थी हटाने की, इसका अगर पोटेंसी देखिएगा तो समय के साथ में कम होते चला गया और जब ये हटाने की बात आ गई थी तब तक बहुत ज़्यादा कम हो चुका था, ठीक है। तो अब प्रेजेंट सिनेरियो में अगर आप देखिएगा तो रियल चैलेंज क्या है, तो रियल चैलेंज है कि किस तरह से हम लोग कश्मीर के इमोशनल इंटीग्रेशन को हमारे नेशनल मेन स्ट्रीम में एक तरह से इन्वॉल्व करें। अब यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि आखिर इसको कैसे करना होगा। तो यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के जो भी लोग हैं उनको यहाँ पे एक तरह से मतलब खुद के साथ में इन्वॉल्व करना पड़ेगा। और यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कि डिफरेंट यहाँ पे जो भी जनरेशन ऑफ लीडर्स हैं उनको डिस्कवर करना पड़ेगा, डिफरेंट प्रोफेशंस को यहाँ पे एक तरह से देखना पड़ेगा। और यहाँ पे बात वही चल रही है, चल रही है कि एक फ्यूचर नया कश्मीर बनाने की बात करी करनी होगी और उससे रिलेटेड जो भी पिलर्स हैं उसको डालने होंगे। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है एंड में कि एंड में क्या होगा सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन होगा कि हमें स्टेटहुड को वापस से रिस्टोर करना पड़ेगा और साथ के साथ यहाँ पे जो भी फेयर इलेक्शंस हैं उसको जल्दी से करना पड़ेगा, तभी जाके एक तरह से हम लोग इस जर्नी में पहले कदम को एक तरह से ले पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने देखा, आपने बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड इन्होंने सॉल्यूशन दिया है और काफ़ी मतलब आप देख सकते हैं प्रैक्टिकल सॉल्यूशन दिया है, क्योंकि इन दोनों चीज़ों को ईजिली अगर इंप्लीमेंट किया जाए तो वहाँ के लोगों में खुद ब खुद जो है एक कॉन्फिडेंस आएगा इंडिया के से रिलेटेड, और इंटीग्रेशन जो है हम लोग चाह रहे हैं जो इमोशनल इंटीग्रेशन हो वो ऑब्वियसली हो सकेगा। तो साथ के साथ यहाँ पे जितने लोगों को कोट किया है इनको भी एज एन एग्जाम्पल दिखाया जा सकता है, और वही है कि पॉलिटिकल लीडर्स इनको एज एन एग्जाम्पल अगर पोर्ट्रे करेंगे तो इससे कश्मीरी जो लोग हैं उनके बीच उनके अंतर्गत आएगा यह एक इमोशनल इंटीग्रेशन का की भावना भी आ जाएगी। इसके बाद जो नेक्स्ट एडिटोरियल है यह मदन बी लोकुर जी द्वारा लिखा गया है और सुप्रीम कोर्ट के ये फॉर्मर जज रह चुके हैं, ये आप जानते होंगे, काफ़ी फेमस जज ये रह चुके हैं। तो आप देख सकते हैं कि इनके द्वारा जो लिखा गया है वो बेसिकली टाइटल है violating human rights in the valley. तो यहाँ पे ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड इन्होंने चीज़ें डिस्कस की हैं और साथ के साथ यहाँ पे जो जो टॉपिक्स इन्होंने उठाया है यहाँ पे सब हेडिंग में इन्होंने बताया हुआ है कि किस तरह से अनचेक्ड प्रिवेंटिव डिटेंशन और साथ के साथ यहाँ पे डिफिकल्टी इन एक्सेसिंग इन्फॉर्मेशन एक तरह से हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा ग्रेव कंसर्न का मैटर है। तो इसी चीज़ को इन्होंने डिस्कस किया है। और यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत ही यहाँ पे इन्होंने हाउस अरेस्ट का भी कॉन्सेप्ट को बताया है, फिर प्रिवेंटिव डिटेंशन के कॉन्सेप्ट को भी बताया है, फिर इससे रिलेटेड जो भी रूलिंग से रूलिंग्स थी और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस थे उसको बताया है, और फिर एंड में इन्होंने इन्फॉर्मेशन का जो एक्सेस है उसमें जो डिफिकल्टी हो रही है, that is internet के ऊपर में जो सस्पेंशन लगा हुआ है उसको भी यहाँ पे रिलेट करके इन्होंने बताया है और काफ़ी सारे स्टेप्स भी उन्होंने बताए हैं कि किस तरह से इसको इंप्रूव किया जा सकता है। तो काफ़ी बेहतरीन एडिटोरियल है, चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्ट में इन्होंने बोला है कि आर्टिकल 370 के हटने के बाद से आप देख सकते हैं जब से इसका एब्रोगेशन हुआ है उसके बाद से हम देख रहे हैं कि कश्मीर वैली में ह्यूमन राइट्स कंसर्न जो है वो काफ़ी ज़्यादा इमर्ज भी हुआ है और धीरे धीरे करके बढ़ते चला गया है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे अनचेक्ड प्रिवेंटिव डिटेंशन है। अब यहाँ पे दो तरीके के प्रिवेंटिव डिटेंशन इन्होंने बताए हैं अनचेक्ड वाले। तो एक तो हो गया यहाँ पे in the form of house arrest, ठीक है। तो हाउस अरेस्ट यहाँ पे दो तरीके के यहाँ पे एडमिटेड और डिनाइड, ठीक है, ये ये एक हो गया। और साथ के साथ दूसरा यहाँ पे preventive detention in jail in the valley और आउटसाइड the erstwhile state, ठीक है। अब इन दोनों को यहाँ पे इन्होंने बताया कि ये एक बहुत बड़ा मैटर है जो कि ग्रेव कंसर्न का है, ठीक है। तो अब आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक पर्सपेक्टिव दे देता हूँ जो हाउस अरेस्ट और, और जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है। हाउस अरेस्ट बेसिकली होता है कि किसी की भी लीडर को या किसी भी इंडिविजुअल को उनके घर के अंतर्गत ही सीमित कर देना, और वो एक तरह से सब जेल की तरह काम करता है, तो हाउस अरेस्ट ये हो गया। अब प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या होता है, तो preventive detention detention basically jail में होता है, ठीक है। तो इसका एक मतलब दोनों थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंट है, स्लाइट यहाँ पे डिफरेंस है, इसलिए ये जरूरी होता है आपको समझना, ठीक है। अब आगे यहाँ पे देखते हैं तो ये तो हो गया एक प्रिवेंटिव डिटेंशन का, जो अनचेक्ड प्रिवेंटिव डिटेंशन एक हमारे लिए ग्रेव कंसर्न हो गया। दूसरा यहाँ पे इन्होंने एक्सेसिंग इन्फॉर्मेशन के बारे में बताया है जो कि नॉर्मल चैनल्स की कम्युनिकेशन के थ्रू या इलेक्ट्रॉनिक मीन्स के थ्रू हो, ठीक है। तो नॉर्मल चैनल्स भी अगर आप देखिएगा तो वहाँ न्यूज़पेपर का एक्सेस थोड़ा कम हो गया इस पर्टिकुलर पीरियड में, जो कि एक साल हम लोगों ने अभी देखा। और इस बीच में आप इंटरनेट का भी अगर एक्सेस देखिएगा तो सिर्फ टू जी इंटरनेट हाल फिलहाल में ही बहाल हुई है, फोर जी तो मतलब जब से स्टार्ट हुआ था तभी से बंद है, ठीक है, और अभी तक चालू नहीं हुआ, और मेरे ख्याल से अभी अठारह अगस्त तक भी चालू नहीं होने वाला, अठारह उन्नीस अगस्त तक रोक लगी हुई है, तो उसके बाद ही फिर आगे देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। तो अब इन्होंने हाउस अरेस्ट के ही कॉन्सेप्ट को थोड़ा और भी आगे चल के बताया है और बताया है कि किस तरह से अगर आप देखिएगा तो यह स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है क्रिमिनल मैनुअल में हाउस अरेस्ट का जो कॉन्सेप्ट है, पर वही है कि स्टेट इसको बार बार ही इंप्लॉय करते आया है। और अब देख सकते हैं कि इसमें क्या करते हैं, तो इसमें बेसिकली स्टेट जो है वह किसी भी बिल्डिंग को या किसी भी हाउस को एक सब जेल की तरह डिक्लेयर कर देता है, ठीक है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो भी रेसिडेंट होता है उस सब जेल का, वो ऑटोमेटिकली या फिर अनडिनाइबली एक तरह से डिटेंशन में आ जाता है। और यही इस देख सकते हैं कि इसी को नॉर्मली अगर कॉमन वर्ड्स में देखा जाए तो इसको हाउस अरेस्ट कहा कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो स्टेट बेसिकली क्या करता है, तो जो भी रेसिडेंट है उनके अकोमोडेशन को वो जो भी स्टेट है वो एक तरह से वर्चुअली एक्वायर कर लेता है और और उनके प्रॉपर्टी को एक तरह से टेक ओवर कर लेता है फॉर इट्स ओन पर्पस, मतलब अपने हिसाब से इस्तेमाल करने के लिए। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो भी ओनर होते हैं उस प्रॉपर्टी के, उनको इंटाइटलमेंट भी मिलता है और कंपनसेशन भी मिलता है, मिलना चाहिए, मतलब ऐसा रूल है तो इसलिए मिलना चाहिए कि बेसिकली क्या कर रहा है स्टेट जो है वो वर्चुअली एक्वायर करके उनकी प्रॉपर्टी को यूज़ कर रहा है, तो इसलिए स्टेट को यहाँ पे कंपनसेशन देना चाहिए। पर यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे जो भी पर्सन हाउस अरेस्ट में होते हैं अगर उनको कंपनसेशन नहीं मिल रहा है तो एक तरह से डबल डबल जेपर्डी हो गया। डबल जेपर्डी कैसे हो गया, तो पहली चीज़ तो उनको आप आ, मतलब डिटेंशन में रख रहे हो, ठीक है, और दूसरी चीज़ उनको आप पैसे भी नहीं दे रहे हो जो कि एक तरह से दे, दे, देना चाहिए, तो यहाँ पे डबल जेपर्डी हो गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसी से रिलेटेड मिजोरम में भी सेम टाइप की इशू आई थी, जब वहाँ पे जो स्टेट है उन्होंने बेसिकली जो भी जो भी वहाँ के मतलब मतलब लैंड थे उसको उन्होंने इस्तेमाल करने लगे थे। कौन करने लगे थे, तो आर्म फोर्सेस करने लगे थे, जिससे वो इंसर्जेंसी को क्वेल कर सके, एक तरह से रोक सके। और ये मिजोरम का है, पर यहाँ पे वही है कि यहाँ पे अगर उन, उन, उस टाइम पे भी उनको कॉम्पनसेशन वगैरह नहीं दिया जा रहा था, ठीक है, और उन, वहाँ के जो भी लैंड ओनर्स थे उन्होंने बाद में पिटीशन किया था। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो रेसिडेंट्स ऑफ वैली हैं, अगर उनको भी हाउस अरेस्ट में होने के बाद कंपनसेशन नहीं मिलता है तो इनका जो प्रॉब्लम है सेम टू सेम मिजोरम वाला प्रॉब्लम है। अब ये जो वैली में लगा है, आप देख सकते हैं जो हाउस अरेस्ट का जो एक एक, एक प्रोविजन यूज़ किया जा रहा है, तो ऐसा नहीं है ये पहली बार ही हुआ है, इमरजेंसी के टाइम पे भी सेम ही तरीके से यूज़ किया गया था। और इसमें क्या किया गया था, तो दिल्ली में जो दिल्ली के आसपास में जितने भी टूरिस्ट रिजॉर्ट्स थे उसको सब जेल में कन्वर्ट कर दिया गया था।
और जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स है एक तरह से उनको वहाँ पे ही रखा गया था, ठीक है, ताकि उनको ज़्यादा कोई परेशानी ना हो और एक तरह से वो हाउस अरेस्ट में ही आ गए थे, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हो गया। अब हम लोग फाइनली आते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन पे। ये तो हाउस अरेस्ट का हम लोगों ने कॉन्सेप्ट देख लिया, अब आते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं preventive detention under public safety act PSA, एक तरह से आप समझ सकते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। तो यह एक तरह से प्रोग्नोसिस होता है फ्यूचर इवेंट का on the basis of past conduct. तो इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि हम लोग एक तरह से पहले से फ्यूचर एक प्री थॉट कर लेते हैं, पहले से सोच लेते हैं कि ये पर्सन जो है ये पर्सन आगे चल के हो सकता है दिक्कत कर सके या आगे चल के लोगों को भड़का सकता है, तो इस कारण से हम लोग उसको पहले ही हम लोग एक तरह से डिटेंशन में रख लेते हैं, ठीक है। और पास्ट कंडक्ट यहाँ पे इसलिए चेक होता है क्योंकि हो सकता है कि वो उसके पहले भी कुछ लोगों को भड़का चुका हो, तो यही रीज़न एक तरह से लिया जाता है और प्रिवेंटिव डिटेंशन इसीलिए इंप्लीमेंट किया जाता है, जिससे और भी ज़्यादा आगे चल के उस तरह के सिनेरियो क्रिएट ना हो जिससे जो भी पीस और ट्रैंक्विलिटी है वो खत्म हो जाए। अब जितने भी आप प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉज देखिएगा तो उसी के उसी के तरह यहाँ पे जो पीएसए है that is public safety act जो है, ये भी एक तरह का ड्रैकोनियन एक्ट आप बोल सकते हो। और यहाँ पे वही देख सकते हैं कि हमारा अगर कॉन्स्टिट्यूशन देखिएगा तो इससे रिलेटेड कई कई सारे सेफगार्ड्स भी प्रोवाइड करता है जिसको फॉलो किया जाना चाहिए स्टेट के द्वारा, और नहीं तो फिर वो जो डिटेंशन है वो या फिर ऑर्डर है वो ईजिली क्वैश हो सकता है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कॉन्स्टिट्यूशन हम लोगों को थोड़ा प्रोटेक्शन देता है प्रिवेंटिव डिटेंशन से, तो ये एक चीज़ हो गई। अब अगर आप देखिएगा तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसी में आप देख सकते हैं जो ऑर्डर में है कि एक तरह से जो फॉलो करना जरूरी है वो है fundamental right to be communicated, कि यहाँ पे सबसे पहले एट द अर्लीएस्ट जो भी पर्सन को हम लोग डिटेंशन में डालने वाले हैं उनको कम्युनिकेट करके बताना होगा और एक तरह से उनको रिप्रेजेंटेशन भी देना होगा कि उस उस ऑर्डर के अगेंस्ट अगर वो चाहें तो, और उनको बता के यहाँ पे एक तरह से करेंगे कि उनको रीज़न बताएंगे कि आप जो है इस रीज़न से आपको प्रिवेंटिव डिटेंशन में जाना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन का ऑर्डर है या यहाँ पे जो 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 भी यहाँ पे बोला गया है कि आपको इन पर्सन को डालना है प्रिवेंटिव डिटेंशन में, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यह इसको एक तरह से हम लोग क्लेम नहीं कर सकते या फिर इसके अगेंस्ट हम लोग अपील नहीं कर सकते। ऑब्वियसली हम लोग कर सकते हैं और इसी कारण से आप देख सकते हैं कि कई सारे प्रिवेंटिव डिटेंशन के ऑर्डर्स जो हैं वो चैलेंज भी किए गए हैं थ्रू हेबियस कॉर्पस, ठीक है। अब हेबियस कॉर्पस मेरे ख्याल से बहुत ही बेसिक टर्म है, आपको पता होगा, to have have the body of. तो आपको यहाँ पे मैंने मीनिंग बता दिया। अब आप क्या करो, आप कमेंट सेक्शन में मुझे थोड़ा एक्सप्लेन करके बताइए कि हेबियस कॉर्पस पिटीशन क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ गए हम लोग, और यहाँ पे इसी हेबियस कॉर्पस का जो आप देख रहे होंगे काफ़ी सारे पिटीशन जो है वो हाई कोर्ट में चल रहे हैं, पर वही है कि मैक्सिमम आप देखेंगे तो पेंडिंग ही है, ठीक है। तो इस कारण से ऑब्वियसली जो भी जो भी लोग जो भी प्रिवेंटिव डिटेंशन में रह, रह रहे हैं उनको रहना ही पड़ता है। और एक बार में अगर आप देखिएगा तो प्रिवेंटिव डिटेंशन का जो कॉन्सेप्ट है वो एक बार में तीन महीने के लिए होता है, और उसके बाद अगर आप देखिएगा तो सरकार जो है वो उसको मैक्सिमम बारह महीने तक एक्सटेंड कर सकती है, मतलब एक साल तक रख सकती है प्रिवेंटिव डिटेंशन में, उससे ज़्यादा नहीं रखा जा सकता है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान में रखिएगा। इसके बाद प्रिवेंटिव डिटेंशन से रिलेटेड एक केस भी है, तो आप केस को यहाँ पे देख सकते हैं, उसी से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी बैठा था सुप्रीम कोर्ट का। तो उस केस का नाम है A K Roy versus Union of India, और ये 1981 का केस है। और इसके अंतर्गत लॉज बेसिकली बताए गए थे प्रिवेंटिव डिटेंशन का, और यहाँ पे वही बताया गया था कि अगर देख सकते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन अगर करना भी है तो जो भी पर्सन होगा उनको अपने प्लेस पे, दैट इज़ अगर मान लेते हैं कि कोई पर्सन यहाँ पे दिल्ली का रहने वाला है, ठीक है, तो वहाँ पे दिल्ली में ही उनके जो प्लेस है उसके आसपास में रखना होगा उनको, ना कि यहाँ पे उनको पकड़ के लेके जाएंगे और मद्रास या कलकत्ता में वहाँ पे एक तरह से उनके ऊपर प्यूनिटिव मेजर्स लगाकर उनको वहाँ रखा जाएगा, ठीक है। तो ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे वही वाला जो कॉन्सेप्ट आ जाता है, हम लोगों ने अभी स्टार्टिंग में ही देखा था कि यहाँ पे कि अपने पोजीशन अपने प्लेस पे रखना, अपने स्टेट में रखना या फिर अर्स्टवाइल किसी और स्टेट में रखना। तो यहाँ पे उसी चीज़ के ऊपर में ऑलरेडी एक यहाँ पे केस से रिलेटेड यहाँ पे जजमेंट ऑलरेडी है। अब अगर यहाँ पब्लिक सेफ्टी एक्ट में अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे अलाउ करता है कि आप जो भी पर्सन है उनको अर्स्टवाइल स्टेट से एक, एक तरह से आउटसाइड भी रखा जा सकता है डिटेंशन में, पर वही है कि इसको इन प्रैक्टिस नहीं रखा एक तरह से किया जाता है क्योंकि बहुत सारे रीजंस के कारण। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे एक इंप्रेशन क्या बन रहा है रिगार्डिंग पीएसए, तो यही बन रहा है कि यहाँ पे जो प्रिवेंटिव डिटेंशन को जो उसके तरफ रिजॉर्ट जो हम लोग कर रहे हैं वो as a measure of punishment है या फिर कन्विक्शन है विदाउट अ ट्रायल। तो ये एक तरह का क्या है, विदाउट अ ट्रायल अगर आप पनिशमेंट दे रहे हैं तो ये बिल्कुल एक तरह से अनलॉफुल एक्टिविटी हो गई। तो इसी के चीज़ पे इन्होंने एक पॉइंट यहाँ पे उठाया है। साथ के साथ यहाँ पे ह्यूमन राइट्स अगर वायलेशन देखिएगा तो सबसे पहली चीज़ अगर देखिएगा तो वहाँ जो सिचुएशन वर्स हो गया हुआ है वो चिल्ड्रन के लिए हो गया हुआ है, क्योंकि जो भी पर्सन या इंडिविजुअल अगर उनको डिटेंशन में रखा जाता है तो उनके बच्चों को भी रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे एक तरह से हम लोग उनके बच्चों को, जो भी पेरेंट्स हैं उनका इन्वॉल्वमेंट होना तो उनको उनके ऊपर फोकस होना चाहिए था ना, रादर रादर उन बच्चों के ऊपर में, तो एक तरह से वो भी सफ़र कर जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन, हाउस अरेस्ट तक का हम लोगों ने पॉइंट देख लिया। अब हम लोग आते हैं कि किस तरह से एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रोका जा रहा है। तो अगर आप देखिएगा प्रेजेंट केस में एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन अभी तक इन्होंने फंडामेंटल राइट में नहीं डाला है, पर ऑब्वियसली इसको आप ह्यूमन राइट की तरह मान के चल सकते हैं। अब पिछले एक साल से अगर आप देखिएगा वहाँ का सिचुएशन, तो वहाँ पे फोर जी इंटरनेट जो है वो नहीं चल रहा है। ये एक सबसे पहली चीज़ हो गई। इससे अगर आप देखिएगा तो बहुत बड़ा एडवर्स इंपैक्ट पड़ रहा है वहाँ के लोगों के ऊपर में। अब ये जो मैंने पॉइंट्स आपको बताना है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, अब इसको जरूर ध्यान से सुनिएगा। पहली चीज़ अगर आप देखिएगा वहाँ पे फोर जी इंटरनेट नहीं है तो इसका क्या होता है, तो वहाँ के स्टूडेंट्स जो हैं वो ऑब्वियसली अच्छे तरीके से पढ़ाई नहीं कर सकते। अब जस्ट इमेजिन करिए आपको टू जी इंटरनेट दे दिया जाता है और आपको बोला जाता है कि आप यूट्यूब से पढ़ाई कर लो या फिर आप कोई भी पर्टिकुलर पीडीएफ डाउनलोड कर लो, ठीक है, बहुत टाइम लगेगा। इवन मेरे कई सारे फ्रेंड्स हैं जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं सिर्फ टू जी इंटरनेट को वहाँ पर यूज़ करने करने से। तो आप एक फ्लाइट वहाँ के देख सकते हैं, सबसे जो बड़ा सफरर होगा वो स्टूडेंट होगा, ठीक है, क्योंकि उनको टू जी इंटरनेट यूज़ करना पड़ रहा है। दूसरी चीज़, अब सेकंड पॉइंट, इंटरनेट का क्या इंपैक्ट है, तो यहाँ पे मेडिकल प्रोफेशनल्स को अगर आप देखिएगा तो उनको एडवाइस करने में और काउंसलिंग करने में जो भी पेशेंट्स हैं उनको दिक्कत आ रही है, क्योंकि हम अभी हाल फिलहाल में जो लोग न्यूज़ सुन रहे होंगे उनको पता होगा कि जो भी वहाँ पे मेडिकल प्रोफेशनल हुआ करते थे उनका व्हाट्सएप का ग्रुप हुआ करता था, और वही व्हाट्सएप के ग्रुप के थ्रू या फिर इवन वीडियो कॉलिंग या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू वो लोग एक तरह से अपना एक एडवाइस दिया करते थे पेशेंट्स को, ठीक है, और यहाँ पे काउंसलिंग भी किया करते थे। तो यहाँ पे क्या हुआ, टू जी इंटरनेट चल रहा है तो ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें नहीं की जा सकती हैं एक्सेस, तो ये एक चीज़ आ गई।
फिर यहाँ पे आते हैं कि सबसे बड़ा सफ़र क्या होगा इससे, तो इससे राइट टू हेल्थ जो है एक तरह से जो कि एसेंशियल कंपोनेंट है राइट टू लाइफ का, तो ये एक तरह से जो भी नंबर ऑफ पेशेंट्स है उनको डिनाई हो जा रहा है, ये चीज़ हो गई। तो तीन पॉइंट हम लोगों ने अभी तक देख, दो पॉइंट हम लोगों ने अभी तक देख लिया। तीसरा पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बिजनेसमैन भी काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि कोई कई सारे बिजनेसमैन जो है वो ऑनलाइन बिजनेस एक तरह से काम करते हैं, तो उस केस में क्या होगा, ऑब्वियसली वो उनका जो इकोनॉमी है, वो जो भी उनका कमाई है वो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हो रहा है। तो ये भी एक फ़र्क हम लोगों ने देख लिया कि किस तरह से इंटरनेट इंपैक्ट कर रहा है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने दो बार इंटरवीन किया इस चीज़ में, पर यहाँ पे कोई भी टैंजिबल इफेक्ट एक तरह से नहीं मिल पाया। और यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो जहाँ पे जो भी ऑर्डर्स था कंसर्निंग इंटरनेट, एक तरह से उसके ऊपर बोला गया कि कमेटी बिठाई जाए, पर वही है कि कमेटी जो है वो वही कमेटी है जो जिन्होंने इस एक तरह से इंटरनेट को इम्पोज किया है, बैन को इम्पोज किया है। तो यहाँ पे उन्हीं से आप असेसमेंट करवा रहे हो जिन्होंने बैन लगा है। तो यहाँ पे ये एक तरह का आयरॉनिकल सिचुएशन है। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि एक इंटरनेट ना होने से इतने सारे प्रॉब्लम्स एक तरह से एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली इसका सॉल्यूशन क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग जानते हैं कि अनकंट्रोल्ड अगर एक्सेस होता है इंटरनेट का तो यह ऑब्वियसली एक सिक्योरिटी रिस्क एक तरह से पोज कर सकता है, और यहाँ पे इंटरनेट का जो है वो टेररिस्ट और मिलिटेंट्स के द्वारा ऑब्वियसली यूज़ किया जा सकता है। पर अभी प्रेजेंट सिनेरियो में हम लोग देखेंगे तो टेक्नोलॉजी जो है वो इतना ज़्यादा फार एडवांस्ड हो गया है कि हम लोग लिमिटेड वे में भी एक्सेस को ब्लॉक कर सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल इन्होंने बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल दिया है, आप देख सकते हैं कि thousands of child pornographic sites जो हैं उसको हम लोगों ने सक्सेसफुली ब्लॉक किया हुआ है in different parts of of the world, और स्पेशली अगर आप इंडिया में देखिएगा तो यहाँ पे हो चुका है ये चीज़। तो एक तरह से आप देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे लिमिटेड वे में ब्लॉक कर रहे हैं हम लोग एक पर्टिकुलर चीज़ का एक्सेस। तो इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं और इसी को और भी ज़्यादा स्ट्रैटेजी बनाकर या और भी ज़्यादा प्लान करके हम लोग एक तरह से टेक्नोलॉजी का इफेक्टिव यूज़ कर सकते हैं, जिससे मिलिटेंट्स और टेररिस्ट जो है उसका फ़ायदा ना उठा सकें, पर वही है जो नॉर्मल पीपल हैं जो एक तरह से बेसिक इस्तेमाल कर रहे हैं उनको ज़्यादा दिक्कत ना हो, ठीक है। तो ये एक चीज़ किया जा सकता है वहाँ पर और इसी चीज़ के ऊपर में फोकस करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो एंड में इनका जो आप देख सकते हैं लास्ट लाइन में इन्होंने बोला है कि अब आ गया है समय कि इंट्रोस्पेक्ट करना होगा, जो भी वहाँ पे ह्यूमन राइट्स जो कि वहाँ के सिटीजन जो इंजॉय कर रहे हैं उनको मिलता है या नहीं मिलता है, क्योंकि अगर आप देखिएगा कि अगर हम लोग चाहते हैं कि वो एक इंक्लूसिव सब्जेक्ट की बने, तरह बने जो कि फ्री है और फ्रैंक हो डिस्कशन के में पार्ट लेने में लेने के लिए, तो एक तरह से यह इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उनके ह्यूमन राइट्स को हम लोग रिस्पेक्ट करें, ठीक है, और स्पेशली गवर्नमेंट करे। तो अब हम लोग तीसरा जो आर्टिकल मैंने आपको बताया था जे एंड के के ऊपर में है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया है कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं जे एंड के और लद्दाख में after the removal of article 370, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि government views the removal of article 370 as a key vehicle to usher in transformational development in the region. तो सिंपल सी बात यहाँ पे इन्होंने कहने की कोशिश की है कि गवर्नमेंट का जो स्टेप था कि वो आर्टिकल 370 को हटाना, वो बेसिकली इसलिए हटाना चाहते थे ताकि यहाँ पे जो यह पर्टिकुलर रीजन है that is Ladakh और यहाँ पे जे एंड के का जो रीजन है यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशनल डेवलपमेंट को एक तरह से लाया जा सके, तो इसीलिए यहाँ पे इसको हटाया गया था।
तो ये वाला जो एडिटोरियल है ये थोड़ा प्रो गवर्नमेंट है, इसमें आपको गवर्नमेंट ने हटाया है तो यहाँ पे आपको पॉजिटिव पॉइंट्स काफ़ी मिल जाएंगे। तो निगेटिव आपको मिल गए, पॉजिटिव्स यहाँ से मिल जाएंगे, तो आपका एक बैलेंस्ड अप्रोच बन जाएगा आर्टिकल 370 और कश्मीर इशू से लेके, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मेरे ख्याल से समझने में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी। तो पॉजिटिव्स यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ इन्होंने जो बात उठाई है वो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जो उन्होंने जो एक तरह से हाईलाइट किया था रिगार्डिंग आर्टिकल 370, उसी को आप देख सकते हैं यहाँ पे कि एक देश में दो विधान, दो प्रधान, दो निशान नहीं चलेंगे। मतलब कहने का यहाँ पे क्या मतलब है कि एक ही देश के अंतर्गत आप दो कॉन्स्टिट्यूशन या दो प्रधानमंत्री या फिर दो फ्लैग्स जो है वो एक तरह से नहीं रख सकते। और यहाँ पे पूरा जो मतलब नोटिस यहाँ पे किसके ऊपर कर रहे थे ये, या फिर किसके ऊपर यहाँ पे एक तरह से टारगेट करने का कोशिश किया था, तो आर्टिकल 370 जो कि जम्मू एंड कश्मीर का था, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं 1979 के टाइम पे ही बताया था इन्होंने कि किस तरह से आर्टिकल 35A और आर्टिकल 370 जो है ये काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेटरी है नेचर में, ठीक है। तो अब आगे यहाँ पे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पे इन्होंने डिस्कशन किया है पहले 35 ए के ऊपर में कि किस तरह से ये डिस्क्रिमिनेटरी हुआ करता था। तो यहाँ पे एक डॉक्टर मदान के बारे में इन्होंने डिस्कस किया है कि किस तरह से उनको असिस्टेंट प्रोफेसर का जो पोस्ट था उसके ऊपर उनको ज्वाइन नहीं करने दिया गया था, क्योंकि उनको बोला गया था कि चूंकि उन्होंने एक नॉन स्टेट सब्जेक्ट के साथ, साथ मैरिज किया था तो इस कारण से वो एलिजिबल नहीं है कि गवर्नमेंट इंप्लॉयमेंट का इन जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। तो ये एक देख सकते हैं कि उस टाइम पर हुआ था। फिर आप देख सकते हैं कि करीब तेईस साल बाद, that is ये नाइनटीन सेवेंटी नाइन का इशू है, तो करीब तेईस साल बाद आप देख सकते हैं दो हज़ार दो के आसपास में तीन member of bench of Jammu and Kashmir high court थे, तो उन्होंने डिक्लेयर किया था कि अगर कोई भी डॉटर जो कि परमानेंट रेसिडेंट है वो अगर कोई भी नॉन परमानेंट रेसिडेंट के साथ शादी करती है तो उनका परमानेंट रेसिडेंसी जो है वो खत्म नहीं हो जाता है, ठीक है। तो ये एक दो हज़ार दो का ऑर्डर था और जो लोग भी थर्टी फाइव ए को अच्छे तरीके से पढ़ा होगा उनको ये चीज़ पता होगी, ठीक है। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आर्टिकल थर्टी फाइव ए के बारे में इन्होंने डिस्कस करके थोड़ा बताया कि किस तरह से यह अनफेयर हुआ करता था वुमेन की तरफ। तो आप देख सकते हैं कि वुमेन की तरफ तो ऊपर में हम लोगों ने देख लिया कि कैसे यह हुआ करता था, और 2002 के बाद थोड़ा थोड़ा बहुत फेयरनेस आया था। पर यहाँ पे जो भी मतलब नॉन स्टेट अगर सब्जेक्ट है उनके साथ अगर शादी हो जाती थी तो बच्चों को यहाँ पे परमानेंट रेसिडेंसी नहीं मिलती थी, रादर सिर्फ वुमेन को मिलती थी। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे अनफेयर तो हो ही गया, ये चीज़ पहली चीज़। और दूसरी चीज़ आप देख सकते हैं कि और भी चीज़ों का यहाँ पे अनफेयर था, कैसे, तो जो भी डिसेंडेंट्स हुआ करते थे वेस्ट पाकिस्तान रिफ्यूजीज़, तो उनको जो कि माइग्रेट होकर आए थे ड्यूरिंग that period हम लोग जानते हैं, और बाद में चल के इंडियन सिटीजन बन गए थे, तो इसका आप देख सकते हैं कि इनका इनका बहुत सारे बेनिफिट्स ये डिप्राइव्ड हो गए थे आर्टिकल थर्टी फाइव के कारण ही। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो भी डिसेंडेंट्स हुआ करते थे दलित वाल्मीकि का, जिनको अमृतसर और गुरदासपुर एरिया से एक तरह से ले, ले जाया गया था वहाँ पे, जो कि मतलब ये सारे एरियाज कहाँ के, पंजाब के हैं, तो यहाँ पे एज सफाई कर्मचारी जो है 1957 में ले जाया गया था जम्मू एंड कश्मीर में, तो इनके ऊपर फोर्स लग गया था कि यह मतलब एलिजिबल नहीं रहेंगे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, और साथ के साथ जो भी इनको डेजिग्नेटेड ऑक्यूपेशन था that is सफाई कर, कर, करने वाला, ये उसी प्रोफेशन में इनको रहना पड़ता था, ठीक है।
तो ये तो हो गया थर्टी फाइव ए का एक चीज़। अब आर्टिकल 370 का प्रेजेंस का भी आप देख सकते हैं कि कई सारे रैमिफिकेशंस थे और कई सारे यहाँ पे इसके कॉन्स्टिट्यूशनल एनोमलीज भी हुआ करते थे। अब जैसे एग्जांपल आप देख सकते हैं कि तीन सौ सतहत्तर, सतहत्तर जो है, अब सेक्शन है, ठीक है। अब 377 सेक्शन किस चीज़ से रिलेटेड है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये इंडियन पीनल कोड में था, तो यह स्ट्रक डाउन हो गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, पर रणबीर पीनल कोड में इसको ये एक तरह से एग्जिस्ट करता था, जिस कारण से ये स्टेट पे भी लागू है, लागू था, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, कई सारे क्रिटिकल लेजिस्लेशन जो पास किए जाते थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जैसे आप देख सकते हैं right to information act, right to education act, prohibition of child marriage act, तो ये सारी चीज़ें एप्लीकेबल नहीं होती थी अर्स्टवाइल स्टेट में, और एप्लीकेबल अगर कराना होता था तो फिर इसको अलग से पास करवाना पड़ता था। अब आप अगर देखिएगा तो इन्हीं सारे रीजंस के कारण प्राइम मिनिस्टर का यहाँ पे विजन बना कि यहाँ पे वन नेशन वन कॉन्स्टिट्यूशन एक तरह से हो, और इसीलिए गवर्नमेंट ने यहाँ पे इफेक्टिवली आर्टिकल 370 और 35 ए को एक तरह से रिमूव करने का काम किया। अब उस टाइम पे जब ये रिमूवल हुआ था तो अपोजिशन के साइड से बहुत सारी बातें उठी थी कि यहाँ पे लार्ज स्केल अनरेस्ट होगा, साथ के साथ इंटरनेशनल रैमिफिकेशंस देखा जाएगा, पर ऐसा कुछ इनके राइटर के द्वारा कहा जा रहा है कि ऐसा कुछ हुआ नहीं। रादर वहाँ के जो लोग हैं, that is Jammu and Kashmir के लोग और लद्दाख के लोग, उन्होंने पीसफुली इसको एक्सेप्ट किया और साथ के साथ ऑल सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ के यहाँ थ्रू आप देख सकते हैं सपोर्ट मिला, इवन इंटरनेशनल कम्युनिटी से भी यहाँ पे सपोर्ट मिला था, ठीक है। तो ऐसा राइटर कह रहे हैं। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और गवर्नमेंट का व्यू देखते हैं कि यहाँ पे जो इफेक्टिव रिमूवल हुआ आर्टिकल 370 का, यह किस तरह से एज अ की व्हीकल की तरह काम करेगा transformational development in the region का। तो देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने बताया कि यह जो तीन सौ सतहत्तर, सत्तर को हटाया गया, तीन सौ सतहत्तर नहीं, 370 को यहाँ पे हटाया गया, तो इससे कई सारे डिस्ट्रिक्ट जे एंड के के एक तरह से टेरर फ्री हो गए। और यहाँ पे जो भी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ये राइटर के द्वारा बताया जा रहा है, ठीक है, तो इसको गौर से सुनिएगा। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि कई सारे एंटी टेरर ऑपरेशंस भी यहाँ पे एग्जीक्यूट किए गए कोऑर्डिनेटेड मैनर में, और साथ के साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि लोकल रेसिडेंट्स के थ्रू भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिला। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी रेसिडेंट्स हैं जे एंड के के और साथ के साथ लद्दाख के, वो एक तरह से अब एस्पायर कर सकते हैं और सेम अपॉर्चुनिटीज़ उनको मिलेगी जैसे बाकी स्टेट्स के जो रेसिडेंट्स हैं उनको जिस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, ठीक है, ये भी हो गया। अब इसके अलावा गवर्नमेंट का जो कमिटमेंट था कि वो हॉलिस्टिकली इंटीग्रेट करेगी रीजन को, तो यह 370 और तीन सौ, अ, तीन, तीन और सा-, पैंतीस ए को हटाने के कारण क्या हुआ कि इसके कारण अब हम लोग एक जो विजन है ये एक तरह से विजन को हम लोग कंप्लीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे और भी स्टेप्स लिए गए, जैसे नेशनल सैफरन मिशन को आप देख सकते हैं, तो इसके कारण क्या हुआ कि मोर देन 35,000, अ, जो 3500 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड जो है इसको रिजुविनेट किया गया, जिसके थ्रू सैफरन कल्टीवेशन को प्रमोट किया जा सके। और प्रेजेंट टाइम में आप देखते हैं, देख सकते हैं कि सैफरन जो कश्मीर में ग्रो होता है उसको कोवेटेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन भी मिल चुका है, जिसके कारण हम लोग जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसका प्रोमिनेंस बढ़ गया है एक्सपोर्ट मार्केट में, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे फार्मर्स को भी इंसेंटिवाइज किया जा रहा है, जिससे वो अल्ट्रा हाई डेंसिटी प्लांटेशन कर सके एप्पल का और, और भी ज़्यादा फ्रूट्स का, ठीक है, ये भी हो गया। इसके अलावा टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर को भी यहाँ पे अपग्रेड करने की कोशिश की जा रही है, साथ के साथ बिजली, सड़क, पानी का जो इशूज़ है उसको भी वॉर फुटिंग पे एड्रेस किया जा रहा है। अब टूरिज्म को बूस्ट देने के लिए और कनेक्टिविटी को एक तरह से बेटर करने के लिए यहाँ पे ग्यारह एयरपोर्ट को जो कि जम्मू एंड कश्मीर में और दो एयरपोर्ट को जो कि लद्दाख में कंसिडर किया गया है उड़ान स्कीम के अंतर्गत, तो यहाँ पे कनेक्टिविटी बेटर हो जाएगी और ऑब्वियसली अगर कनेक्टिविटी बेटर होगी तो टूरिज्म भी बूस्ट हो जाएगा। अब हेल्थ केयर सेक्टर में देखते हैं तो हेल्थ केयर सेक्टर में भी ट्रांसफॉर्मेशन लाया जा रहा है, तो कैसे, तो दो एम्स हॉस्पिटल लगाया जा रहा है, साथ के साथ पाँच न्यू मेडिकल कॉलेजेस भी लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि आयुष्मान भारत जो कि वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं था 370 के कारण ही, तो 370 के हटते ही आयुष्मान भारत स्कीम जो है वहाँ के सारे रेसिडेंट्स जैसे जम्मू एंड कश्मीर के अंतर्गत आते हैं उनके लिए अवेलेबल हो गया है। फिर यहाँ पे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक भी अगर आप देखिएगा तो सेंटर ने जितना भी इंफ्रा, नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रूरत था और साथ के साथ लॉजिस्टिकल सपोर्ट था उस रीजन को चाहिए था उसको देने का काम किया है। तो आप देख सकते हैं कि कितना सारा यहाँ पे इन्होंने पॉजिटिव पॉइंट्स बताए हैं और क्या-क्या पॉजिटिव चेंजेस आए हैं ये इन्होंने बताने की कोशिश की है राइटर ने। अब यहाँ पे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के बारे में इन्होंने आगे डिस्कशन किया है। तो गवर्नमेंट बेसिकली बिलीव करती है कि यहाँ पे जो union territories of J and K और लद्दाख का जो इंटीग्रेशन है एक तरह से करना है, तो यह एक तरह से तभी कंप्लीट हो पाएगा जब यहाँ पे ग्रास रूट डेमोक्रेसी को इंप्लीमेंट किया जाएगा। और ग्रास रूट डेमोक्रेसी कब होता है, तो जब सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है यह फॉर्मली स्टैब्लिश हो जाए उस पर्टिकुलर एरिया में। तो अगर यूनियन टेरिटरीज जो है जे एंड के और लद्दाख में यह दोनों, दोनों जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है सही तरीके से इंप्लीमेंट कर दिया जाता है और इलेक्शंस को एक तरह सही तरीके से कंडक्ट कर लिया जाता है, तो यहाँ पे ग्रास रूट डेमोक्रेसी आएगी और इससे हम लोग एक तरह से कह सकते हैं कि करेक्ट वे में इंटीग्रेशन हो पाएगा। अब यहाँ पे ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का जो इलेक्शन हुआ था जो कि अक्टूबर 2019 में हुआ था, और ऑब्वियसली आप देख सकते हैं कि यह पहला इलेक्शन था जब उस, उसके बाद हुआ था, दैट इज एब्रोगेशन के बाद हुआ था। तो इसमें आप देख सकते हैं कि बताया गया कि रिकॉर्ड टर्नआउट देखा गया था और फ्री ऑफ वायलेंस था, मतलब ऐसा कुछ हुआ नहीं यहाँ पे कि मतलब वायलेंस हुआ कि इलेक्शन के टाइम पे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। और इस टाइम पे हम लोगों ने देखा था कि काफ़ी सारा बॉयकॉट और थ्रेट का आया था उस टाइम पे कॉल कि आप अगर आप जाओगे तो आपको मार दिया जाएगा, ऐसा कुछ, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो इस कारण से आप समझ सकते हैं कि अ, मतलब सिचुएशन थोड़ी बहुत इंप्रूव हुई। अब आगे यहाँ पे एब्रोगेशन के बारे में भी बताया जा सकता है कि आर्टिकल 370 और 35 ए को हटाना एक तरह से पहला स्टेप था कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर की तरफ, पर यहाँ पे और भी चीज़ें करने की ज़रूरत है। और गवर्नमेंट का जो यहाँ पे एक, एक तरह से मोटिव है और साथ के साथ हमारे प्रधानमंत्री का जो मोटिव है कि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, तो इसको इंश्योर करना ज़रूरी है, जिससे लोगों का जो यहाँ पे मतलब जो, जो इस पर्टिकुलर रीजन के हैं उनका और भी ज़्यादा ट्रस्ट बढ़े हमारे कॉन्स्टिट्यूशन पे। और साथ के साथ जो बी आर अंबेडकर जी के द्वारा यहाँ पे एनविजन किया गया था कि हमारा, हमारा देश कैसा होगा और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा, तो उसके ऊपर विश्वास भी और भी ज़्यादा बढ़े और फेथ भी और ज़्यादा बढ़े। तो ये पूरा डिस्कशन हो गया और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे पॉजिटिव पॉइंट्स मिल गए होंगे। तो तीनों आर्टिकल हम लोगों ने देख दिया आर्टिकल 370 से रिलेटेड। अब हम लोग दोनों छोटू आर्टिकल्स को पहले देख लेते हैं, फिर उसके बाद बाकी आर्टिकल्स को देखेंगे। अब यहाँ पे एक और जो एडिटोरियल आप देखोगे वो लेसन्स फ्रॉम मीडिएटिंग अयोध्या। तो आप देख सकते हैं, अगर आप देखिएगा तो ये पहली चीज़ तो अयोध्या मामले पे है, और यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो पर्सनल यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे चीज़ें इन्होंने बताई हैं और ओपिनियन ज़्यादा इन्होंने बताने की कोशिश की है। तो इस कारण से मैं ये एडिटोरियल इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। पर अगर आपको अयोध्या मामले का पूरा अगर आपको हिस्ट्री वगैरह जानना है और ऐसा कुछ है तो इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दिया जाएगा, जिसके ऊपर हम लोग एक तरह से देख पाएंगे कि यह जो अयोध्या मामला है यह कैसे आगे को बढ़ा है। तो अब अगर आप देखिएगा तो टोटल तीन वीडियोज़ जो हैं वो बर्निंग इशूज़ के बनने हैं। एक तो रफाल वाला जो मैंने आपको बोला था, ठीक है। दूसरा आपको मैंने बोला था कि यहाँ पे जो आ जाता है आर्टिकल 370 का हटाना और पॉजिटिव और निगेटिव पॉइंट्स, तो हम लोगों ने मोर और लेस देख लिया पॉजिटिव निगेटिव पॉइंट्स, पर यहाँ पे अगर एक वीडियो के अंतर्गत वो मिल जाता है तो उससे आपका रिवीजन जो है वो थोड़ा फास्ट हो जाता है, ठीक है। तो दूसरा वीडियो वो चाहिए होगा और तीसरा वीडियो हम लोग अगर देख, अगर आप कमेंट सेक्शन में बोलिएगा तभी हम लोग अयोध्या मामले के ऊपर में भी बना देंगे। तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे वही है कि हम लोग हिस्ट्री वगैरह बता सकते हैं और साथ के साथ फिर इसका रैमिफिकेशंस, और हम लोग जानते हैं कि आज जो है वो भूमि पूजन होने वाला है और हमारी प्रधानमंत्री जो है ऑलरेडी लखनऊ पहुँच चुके थे और फिर वहाँ से वो उससे मतलब हेलीकॉप्टर के थ्रू वो जाने वाले थे मतलब अयोध्या। तो ठीक है, तो अब यहाँ पे ये चीज़ हो गई। तो अयोध्या के ऊपर में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उसके ऊपर भी वीडियो बन जाएगा, पर वही है कि आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा तभी। तो अब हम लोग छोटू आर्ट Editorials को देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो छोटू एडिटोरियल है वो लैंग्वेज ऑफ यूनिटी के ऊपर में है। तो हम लोग जानते हैं कि अभी जो एनईपी आया है नया वाला, that is national education policy, इसमें लैंग्वेज से रिलेटेड भी कुछ एक चीज़ें बोली गई हैं। तो एक तो वो कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट हो गया हुआ था कि पाँच साल तक जो नेटिव लैंग्वेज में एक तरह से पढ़ाना है और लोकल लैंग्वेज में या मदर टंग में पढ़ाना है, वो उससे रिलेटेड हुआ था। पर उसको अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर उतना ज़्यादा प्रोमिनेंस नहीं दिया जा रहा, रादर यहाँ पे थ्री लैंग्वेज जो फॉर्मूला है उसके ऊपर यहाँ पे ज़्यादा फोकस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे सब हेडिंग में इन्होंने मेंशन किया है कि states must be allowed to follow their own one own language policy, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे हुआ है आखिर ये कंट्रोवर्सी क्यों क्रिएट हो रहा है? तो बेसिकली अगर आप देखिएगा तो तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं पलानी स्वामी, इन्होंने रीइटरेट किया है कि स्टेट जो है यहाँ पे एक तरह से अनवेवरिंग पोजीशन रखता है रिगार्डिंग दिस पर्टिकुलर मूव, जो कि हम लोग देख सकते हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में थ्री लैंग्वेज फार्मूला को जो एडवोकेट कर रहा है, और इसलिए इन्होंने रिजेक्ट भी किया है। अब अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे तमिलनाडु के अंतर्गत टू लैंग्वेज पॉलिसी जो है ये कई डिकेड से चल रहा है, और अगर आप देखिएगा तो हिंदी से रिलेटेड हिस्टोरिक एजिटेशन भी यहाँ पे हो चुका है। तो इस राज इस रीजन से आप समझ सकते हैं कि यह जो टॉपिक है एक तरह से नॉन नेगोशिएबल है, और वही है कि पूरे इंटायर पॉलिटिकल क्लास इसको नहीं इसके ऊपर बात करना चाहती है और अपोजिशन एक तरह से दिखाती है इसके ऊपर, ठीक है। अब अगर आप देखिएगा तो एनईपी के अंतर्गत बताया गया है कि एनईपी के अंतर्गत जब लास्ट टाइम ड्राफ्ट लाया गया था लास्ट ईयर, तो यहाँ पे जो सेंटर है उन्होंने कोशिश किया था कि हिंदी को यहाँ पे प्रमोट किया जाए एज थर्ड लैंग्वेज, या फिर एक ऐसा मतलब ये तीन लैंग्वेज में एक लैंग्वेज हिंदी को कंपलसरी बनाने की कोशिश की गई थी, specially in non Hindi speaking states, जिससे एक तरह से लिंक लैंग्वेज, एक तरह से नेशनल लिंक लैंग्वेज एक तरह से आ, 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 आ सके सामने। तो यही पॉइंट था इनका, पर वही है कि काफ़ी सारा क्लैशेज हुआ इससे रिलेटेड, तो इस कारण से इसको इंप्लीमेंट नहीं किया जा पाया, ठीक है। और यहाँ पे मोटिव वही था कि किस तरह से मल्टीलिंगुअलिज्म को प्रमोट किया जाए और साथ के साथ नेशनल यूनिटी को भी प्रमोट किया जाए, पर यहाँ पे ऑब्वियसली चूंकि बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस देखा गया तो इसको इंप्लीमेंट ईजिली नहीं किया गया। अब साथ के साथ अगर प्रेजेंट आप पॉलिसी देखोगे तो प्रेजेंट पॉलिसी में आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी लैंग्वेज को यहाँ पे इंपोज करना किसी भी स्टेट में बोला गया है कि ये अलाउड नहीं है, और ऑब्वियसली यहाँ पे स्टेट्स के ऊपर मतलब जो स्कूल्स हैं या स्टेट हैं उनके ऊपर छोड़ दिया गया हुआ है कि आप चाहे तो अपने हिसाब से कर सकते हैं कुछ भी, ठीक है। तो तमिलनाडु में भी देखिएगा तो तमिलनाडु ने यहाँ पे अगर देख रहे हैं कि यहाँ पे जो एनईपी है, एनईपी के अंतर्गत जो भी चीज़ें बताई गई हैं तो उसको एक तरह से गलत तरीके से परसीव कर रहे हैं, और एक तरह से वो चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर से कि यहाँ पे स्टेट्स को अलाउ कर दिया जाए कि वो अपने हिसाब से लैंग्वेज पॉलिसी को इंप्लीमेंट करें।
अब वहाँ की गवर्नमेंट इसलिए इसको चेंज करना चाहती है क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पे एक बैकडोर मिल जाएगा हिंदी का प्रमोशन का यहाँ पे, तो ये एक, एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। अब अगर आप 1985 के बाद से देखिएगा तो यहाँ पे स्टेट में, यहाँ पे जो जवाहर नवोदय विद्यालय होता है उसको रिफ्यूज़ किया गया है उसका सेटअप होना। क्यों? क्योंकि हिंदी पढ़ाते हैं इसलिए। तो आप एक चीज़ देख सकते हैं। पर यहाँ पे आपको एक चीज़ और समझने की ज़रूरत है कि ऐसा नहीं है कि एकदम ही जो स्टेट है वो एकदम ही हिंदी के अगेंस्ट है, ठीक है। अब रीज़न मैं आपको बताता हूँ। तो पहले उसके पहले हम लोग देख लेते हैं कि टू लैंग्वेज पॉलिसी जो कि तमिल और इंग्लिश वाला है यह किस तरह से मदद कर रहा है तमिलनाडु को। तो सबसे पहली चीज़ ये जो मतलब इसको जो टू लैंग्वेज पॉलिसी है इसको पायलटेड किया गया था chief minister C N Annadurai के द्वारा 1968 में, और हम लोग देख सकते हैं कि two policy two language policy जो है काफ़ी अच्छे तरीके से काम भी कर रहा है उन्हें उस एरिया में। अब प्रेजेंटली अगर आप लिबरलाइज्ड वर्ल्ड में देखिएगा तो यहाँ पे इंग्लिश जो है वो एक तरह से अगर इंग्लिश में प्रोफिशिएंसी रहती है तो एक ग्लोबल लिंक लैंग्वेज की तरह यह काम करता है और ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा हेल्प भी करता है। साथ के साथ अगर स्टेट का सिग्निफिकेंट ह्यूमन रिसोर्स कॉन्ट्रीब्यूशन अगर आप देखिएगा तो आईटी सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा रहा है क्योंकि इंग्लिश में फ्लुएंसी काफ़ी ज़्यादा रही है इन लोगों के अंतर्गत, और साथ के साथ टेक्निकल नॉलेज तो रहा ही है, तो ये एक सपोर्ट मिल जाता है। पर अब यहाँ पे काउंटर आर्ग्यूमेंट भी है तमिलनाडु के रिलेटेड। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हो क्या रहा है काउंटर आर्ग्यूमेंट में कि यहाँ पे मतलब तमिलनाडु क्या कोशिश कर रही है, तमिलनाडु के स्टूडेंट्स को बेसिकली एक अपॉर्चुनिटी डिप्राइव कर रही है कि वो हिंदी सीख सकें, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि हिंदी को टाउट क्या किया जाता है, तो हिंदी को टाउट किया जाता है एज नेशनल लिंक लैंग्वेज, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। साथ के साथ अगर आप देखिएगा तो इसी काउंटर आर्ग्यूमेंट को फिर वापस से इन्होंने काउंटर करने का कोशिश किया है। कैसे? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा हुआ है स्कूल्स के अंतर्गत वॉलंटरी लर्निंग पे। तो अगर कोई स्टूडेंट पढ़ना चाहता है हिंदी तो अपने हिसाब से पढ़ सकता है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, पहली चीज़। और इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे सीबीएसई ने भी यहाँ पे कुछ सीबीएसई के ऊपर भी कोई रोक नहीं लगा हुआ है कि वो अगर चाहे तो हिंदी पढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर वही है कि वॉलंटरी लर्निंग है, होना चाहिए। ये हो गई। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा जो है ये एक दो सौ, एक सौ दो साल का पैट्रोनेज हो चुका है, जो कि चेन्नई में ही बेस्ड है। तो आप देख सकते हैं इससे भी रिलेटेड कि हिंदी का यहाँ पे प्रमोशन किया जा रहा है। अब यहाँ पे 73% अगर आप देखिएगा जो हिंदी प्रचारक हैं आप तमिलनाडु में ही यहाँ पे एक तरह से अकाउंट होते हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। अब इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो जो भी लेबरर्स हैं और जो भी एक तरह से माइग्रेंट पॉपुलेशन है उनके साथ में यहाँ पे बोला गया है कि कन्वर्सेशनल हिंदी जो है वो जितने भी स्टेट्स हैं वो स्टेट्स के अंदर, स्टेट के अंदर जो भी लोग हैं वो एक तरह से सीख रहे हैं, जिससे कंट्रोल एक, एक तरह से कन्वर्सेशन ईजी तरीके से हो पाए। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। तो यहाँ पे एंड में इनका कहना है कि यहाँ पे कंपल्शन जो है एक तरह से रेसिस्टेंस की तरह से मीट होता है, पर प्रेजेंट एनईपी में हम लोग देख सकते हैं कि कोई कंपल्शन वगैरह है नहीं। तो यही यहाँ पे आगे इन्होंने लास्ट में बोला है कि इंडिया का अगर फेडरल नेचर देखिएगा और साथ के साथ डाइवर्सिटी डिमांड देखिएगा तो कोई भी रीजनल लैंग्वेज को हम लोग सुपरमेसी नहीं दे सकते दूसरे के ऊपर में, और इसीलिए यहाँ पे वॉलंटरी एक तरह से लर्निंग को प्रमोट भी करना चाहिए और लिंक लैंग्वेज का भी प्रमोशन जरूरी है। मतलब जैसे इंग्लिश अगर ग्लोबल लिंक लैंग्वेज है तो उसी तरह हिंदी भी सिखा देना चाहिए जो कि नेशनल लिंक लैंग्वेज की तरह काम कर सकती है, ठीक है। और नेटिव लैंग्वेज तो है ही, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो वही है कि अगर हमारा जो मतलब पॉपुलेशन है वो मल्टीलिंगुअल बन जाता है तो उसका बेनिफिट ही हमें मिलेगा, उसका कोई नुकसान नहीं है।
तो इसके बाद जो छोटू एडिटोरियल है उसको भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है मोर ऑफ द सेम, और यहाँ पे सब हेडिंग में इन्होंने मेंशन किया है कि किस तरह से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक तरह से रीस्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं जो हेटफुल ट्रोप्स चल रहा है रिगार्डिंग इमिग्रेंट्स के द्वारा, कि इमिग्रेंट्स जो है वो एक तरह से जॉब्स को वहाँ के स्टील कर रहे हैं, तो इसी को एक तरह से वो इस्तेमाल कर रहे हैं एज पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा, और वही कोशिश वहाँ पर बनी हुई है कि इसी को इस्तेमाल करके वो वहाँ पर इलेक्शन को जीतना चाहते हैं। ठीक है, तो अब प्रेजेंट सिनेरियो में क्या हुआ है, तो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं कि इसके पहले बहुत सारे स्टेप्स लिए गए हैं, वीज़ा का कर्टेलमेंट हो गया, एच वन वीज़ा का रोकना हो गया, और भी कई तरह के वीज़ा को एक तरह से रोकना एक साल तक, तक के लिए, जो कि इस ईयर एंड तक एक तरह से रोकना। तो ये सब चीज़ों का हम लोग देख सकते हैं कि वहाँ पे इंप्लीमेंटेशन पहले भी हम लोगों ने न्यूज़, न्यूज़ एनालिसिस में पढ़ा हुआ है। अब नए अगर प्रेजेंट सिनेरियो में देखिएगा तो प्रेजेंट सिनेरियो में इन्होंने क्या चेंज किया है, तो प्रेजेंट सिनेरियो में इन्होंने किया है कि जो भी, जो लोग भी एच वन बी वीज़ा के अंतर्गत होंगे तो यहाँ पे उनको बोला गया है उन सारे वर्कर्स को कि वो वर्कर्स जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स में यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर सकते और ये इनडेफिनेटली पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ इन्होंने चेंज किया है। ठीक है, तो इनडायरेक्टली क्या हो रहा है यहाँ पे, basically H one B visa वाले जो लोग हैं उनको टारगेट किया जा रहा है और एक तरह से उनको बताया जा रहा है कि जो भी जॉब लॉसेज हो रहे हैं यूएस के अंतर्गत और साथ के साथ जो यूएस पर्सन्स, अ, जॉब को लूज कर रहे हैं वो बेसिकली इन्हीं एच वन बी वीज़ा के कारण हो रहा है, क्योंकि ये जो एच वन बी वीज़ा वाले लोग होते हैं यह काफ़ी ज़्यादा चीप फॉरेन लेबर प्रोवाइड करते हैं और इस कारण से जब लेबर मिल जाता है तो कोई भी कंपनी जो है वो यूएस पर्सन्स को हायर नहीं करती है। अब यहाँ पे एच वन बी वीज़ा का अगर आप देखिएगा तो इंडियन नेशनल जो है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट एक तरह से ले लेते हैं या फिर इससे ज़्यादा भी ले लेते हैं वीज़ाज़ को। ठीक है, और ये एक तरह से यहाँ पे एनुअली ये होता है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। तो इसका इंपैक्ट आप देख सकते हैं कि इसका हम लोग जानते हैं कि आई टी और आई टी ई एस जो फर्म्स होता है जो कि बेस्ड इन इंडिया है, और अगर आप देखिएगा तो उनका काफ़ी कंसिडरेबल यहाँ पे एक, एक, अ, कॉन्ट्रीब्यूशन होता है यूएस के इकोनॉमी में। ठीक है, तो यहाँ पे वही होगा कि अगर यहाँ पे जो इंडियन नेशनल्स हैं उनका वर्क अगर इंपैक्ट हो जाएगा वीज़ा के कारण तो इसका रिपल इफेक्ट्स ऑब्वियसली देखा जाएगा वहाँ पे। पहली चीज़ तो वहाँ की इकोनॉमी पे और दूसरा बायलैटरल इकोनॉमिक स्पेस जो है जो कि इंडिया और यूएस के बीच में स्टैब्लिश्ड है ऑलरेडी। तो इस तरह के स्टेप्स का एक तरह से रेमिफिकेशंस क्या होता है, तो रेमिफिकेशन वही होगा कि जो भी कॉर्पोरेट जो है इंडिया का जो, जो कि यूएस इकोनॉमी में इन्वेस्ट करते आए हैं तो वो एक तरह से इस तरह का अगर टाइटन होगा स्क्रूज का तो वो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, और इससे वही होगा कि वहाँ पे जो फाइनल मंथ्स में अगर वहाँ देखिएगा तो वहाँ पे पैराग्रेड, पैराडिगम जो है माइग्रेशन से रिलेटेड थोड़ा इमिग्रेशन से स्पेशली रिलेटेड जो है वो शिफ्ट होता हुआ दिखेगा। ठीक है, तो ये एक पॉइंट आ गया। अब अगर आप देखिएगा तो अप्रैल 2020 में भी व्हाइट हाउस ने कई सारे स्टेप्स लिए थे, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, सस्पेंड कर दिया था इशुएंस ऑफ ग्रीन कार्ड को, फिर इसके अलावा यहाँ पे लीगल माइग्रेशन को यहाँ पे हॉल्ट कर दिया गया था, तो ये, जो कि यूएस में जाना, तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं कि स्टॉपेज लगाया गया। फिर यहाँ पे जून 2020 में भी हम देख सकते हैं कि इमिग्रेशन पे भी क्रैकडाउन किया गया था, जिसमें बहुत सारे वीज़ाज को स्टॉप कर दिया गया था, उससे प्रोसेसिंग वगैरह को भी स्टॉप कर दिया गया था। फिर हम लोगों ने जो देखा था कि वीज़ा का जो स्टूडेंट वीज़ा वाला था तो उसमें भी चेंजेस किया गया था, जिसको बाद में रिवर्ट बैक करना पड़ा था।
तो वही है कि यहाँ जो वीज़ा पॉलिसीज़ है बेसिकली इसको एक प्रोपेगेंडा की तरह ही इस्तेमाल किया जा रहा है। अब आगे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी मिस्टर ट्रंप के ऊपर में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है और वेट है, परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशंस एक तरह से उनसे लगा हुआ है और उनके शोल्डर पे आप देख सकते हैं कि इमेंस मैग्नीट्यूड का यहाँ पे प्रेशर बना हुआ है। और यहाँ पे एक और चीज़ देख सकते हैं कि इनके ऊपर यह भी इल्ज़ाम चल रहा है और क्रिटिसिज्म काफ़ी ज़्यादा है कि इन्होंने कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को अच्छे तरीके से हैंडल नहीं किया और साथ के साथ अगर इकोनॉमी की हालत देखिएगा तो काफ़ी ज़्यादा खराब है, ठीक है, ग्राइंडिंग हॉल्ट तक पहुँच चुका है। साथ के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च देखा जा रहा है अनएम्प्लॉयमेंट नंबर्स में और इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पे 18 मिलियन जॉबलेस पीपल एक तरह से हो गए हैं। पैंडेमिक के कारण ऑलरेडी वहाँ पे हालत खराब है, काफ़ी ज़्यादा लोग वहाँ पे मतलब उनकी मौतें हो रही हैं और काफ़ी ज़्यादा लोग एक तरह से इन्फेक्टेड भी हैं, तो सिचुएशन वहाँ काफ़ी ज़्यादा ग्रेव हो गई हुई है। और इन सब चीज़ों में किसका क्रिटिसिज्म हो रहा है, तो ऑब्वियसली मिस्टर ट्रंप का हो रहा है जो कि वहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और हो सकता है कि जो भी वहाँ के वोटर्स हैं वो मिस्टर ट्रंप को पनिश कर दें नवंबर थर्ड को 2020 को, जब वहाँ पे वोटिंग होता है तो, ठीक है, तो ये भी हो सकता है वहाँ पे। और साथ के साथ वही है कि मिस्टर ट्रंप क्या कर रहे हैं, तो मिस्टर ट्रंप बेसिकली कोशिश कर रहे हैं वोट को, वोट के एक्सेस को गेन करना बाई यहाँ पे एक तरह से जो पॉइंट है उसको उठा के कि इमिग्रेंट्स जो है वो सारे जॉब्स को स्टील कर रहे हैं। तो एक पॉइंट पर अगर आप देखा जाए तो जो भी वहाँ के ब्लू कॉलर वर्कर्स हैं, जैसे आप देख सकते हैं मिडिल अमेरिका में अगर आप देखिएगा तो ऑब्वियसली वो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक पेन से गुजर रहे हैं और हो सकता है कि यहाँ पे वो लोग जो है इस बहाव में आ जाएं और इनका जो प्रोपेगेंडा क्रिएट हो रहा है उसके अंतर्गत भी आ भी जाएं। पर वही है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि जब भी इस तरह का बिटर पोलराइजेशन यूज़ किया जाता है तो इसका वही है कि मतलब यूएस के पॉलिटिकल लैंडस्केप में ये काफ़ी ज़्यादा रेयर है, ऐसा होता नहीं आया है। पर वही है कि अब मिस्टर ट्रंप जो है वो जीतने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, तो हो सकता है कि अब इसी का कुछ उनको बेनिफिट मिले आगे चलकर। अब ये वाला जो एडिटोरियल है उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, the meaning of Gandhi silence. Basically ये जो हिरोशिमा और नागासाकी के पे जो बॉम्बिंग हुआ था 1945 में, इसी से रिलेटेड यहाँ था कि गांधी जी ने क्या रिएक्शन दिया था इसके अगेंस्ट, ठीक है। तो इसके बारे में अगर आप देखिएगा तो ये बहुत ही ज़्यादा एक तरह से स्पेसिफिक एक, एक पर्टिकुलर इंसिडेंट से रिलेटेड है और यहाँ पे ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है कि किस तरह से गांधी जी ने अपना वो अहिंसा और मौना वाला जो तरीका है और फ्रेमवर्क है उसको किस तरह से इस्तेमाल किया, नॉन वायलेंस को किस तरह से इस्तेमाल किया। तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, तो इस कारण से मैंने इसको पढ़ा और मुझे ज़्यादा कुछ यहाँ पे अच्छे पॉइंट्स नहीं मिले, तो इसलिए मैं इसको इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। तो अब हम लोग देखते हैं Indian Express का एक आर्टिकल जो आखिरी वाला है और उसको खत्म करेंगे फिर इस वीडियो को। तो हमारा जो आखिरी यहाँ पे एडिटोरियल है जो कि Indian Express में दिया है, आप देख सकते हैं स्टेप एट अ टाइम। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि ऑक्सफोर्ड के जो वैक्सीन है ऑब्वियसली इसने काफ़ी ज़्यादा होप स्पार्क किया है, पर यहाँ पे टू अर्ली होगा सेलिब्रेट करना इस पर्टिकुलर कोरोना वायरस के ऊपर में, क्योंकि अभी हम हम लोगों को हम लोगों को कोरोना वायरस को और भी अच्छे तरीके से टैकल करना है और वही है कि यहाँ पे श्योरिटी अभी तक पूरी तरीके से रीच नहीं हो पाई है वैक्सीन से रिलेटेड। तो हम लोग देख सकते हैं कि Pune based Serum Institute of India को यहाँ पे अप्रूवल मिल गया है कि वह एक तरह से यहाँ पे ऑक्सफोर्ड का जो यहाँ पे एस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है, कैंडिडेट है, इसका यहाँ पे एक तरह से यहाँ पे ह्यूमन ट्रायल्स जो है वो कंडक्ट करा सकता है, लेट स्टेज ह्यूमन ट्रायल्स मतलब फेज थ्री हो गया, ठीक है। और यहाँ पे पुणे जो Pune based Serum Institute of India है, ये बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं कंट्री का टॉप ड्रग रेगुलेटर से इनको अप्रूवल मिला है, ठीक है। तो अब कौन है ये टॉप ड्रग रेगुलेटर, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।
साथ के साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ बताया जा रहा है कि इस वैक्सीन ने काफ़ी ज़्यादा इंकरेजिंग रिजल्ट्स दिखाए हैं इन अर्ली ट्रायल्स और यहाँ पे एक एक तरह से mild side effects side side effects देखा जा रहा है। तो ये हर एक वैक्सीन में होता ही है। इसके अलावा वही है कि साइंटिस्ट ने बेसिकली बोला है कि यहाँ पे अभी के टाइम पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे होप उतना ज़्यादा नहीं रखना चाहिए, क्योंकि लार्ज स्केल जो ट्रायल्स हैं अभी बचे हुए हैं और स्पेशली मतलब अगेंस्ट दिस पैथोजन। तो अब इम्यून सिस्टम का दो तरीके का रिस्पांस होता है, बॉडी मतलब जिस तरीके से जिससे वो बॉडी को डिफेंड करता है इस तरह के पैथोजन से, जैसे कोरोना वायरस हो गया। तो पहला क्या होता है, तो पहला होता है कि जब भी कोई भी वायरस लगता है तो बॉडी जो है वो एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करती है, जो कि इन्फेक्शन एजेंट को एक तरह से डिसेबल करने का काम करता है। तो एक तरीका ये हो गया। और दूसरा तरीका होता है कि बॉडी जो है वो टी सेल्स को मैन्युफैक्चर करती है, जिसके अंतर्गत एक मतलब लॉन्ग मेमोरी होता है उन सारे एजेंट्स का, और फिर उनसे वो प्रोटेक्ट करने का काम करती है। ठीक है, तो ये दो तरीका हो गया। अब अगर आप देखिएगा तो एंटीबॉडी का बताया जा रहा है कि एंटीबॉडी जो है वो समय के साथ फेड अवे हो जाता है विद इन मंथ्स और months of contracting the corona virus. तो एंटीबॉडी का यहाँ पे केस हो गया। पर यहाँ पे देख सकते हैं कि जो रोबस्ट टी सेल है उसका रिस्पॉन्स अगर आप देखिएगा तो ये प्रिवेंट करता है इन्फेक्शन फ्रॉम रीऑकरिंग, मतलब वापस होने नहीं देता है। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे जो ऑक्सफोर्ड यहाँ पे एस्ट्राजेनेका वैक्सीन है, इसके अंदर आप देख सकते हैं ये दोनों काइंड के काइंड ऑफ रिएक्शन को ट्रिगर करने का काम करता है। ठीक है, मतलब यहाँ पे आपको वो एंटीबॉडी भी दे देगा और साथ के साथ टी सेल का भी यहाँ पे फैसिलिटी मिल जाता है। अब यहाँ पे जो ट्रायल्स एक तरह से कंडक्ट कराया जा रहा है, जो वॉलंटियर्स हैं उनका एज आप देख सकते हैं 18 से 50 55 के बीच में है। और यहाँ पे एफिकेसी बेसिकली वैक्सीन का जो है वो ओल्डर में और इवन जो मोर वल्नरेबल पीपल में है उनके अब उनके अंतर्गत अभी टेस्ट करना बचा हुआ है, जैसे पचपन के ऊपर में और साथ के साथ जो अठारह के नीचे बच्चे हैं उनके में अभी तक इसको इसकी जो एफिकेसी है टेस्ट नहीं की गई है। इसके अलावा अगर आप डब्ल्यू एच ओ का ही देखिएगा तो अराउंड 150 वैक्सीन कैंडिडेट्स जो है वो अभी ट्रायल का अंडरगो हो रहे हैं पूरे डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में। और अगर देखिएगा तो तीन जो है वो सबसे ज़्यादा आगे चल रहे हैं। तो एक हो गया ऑक्सफोर्ड का वैक्सीन, दूसरा वैक्सीन जो है इसको अब यहाँ पे फार्मा के द्वारा डेवलप किया गया है, मॉडर्ना फार्मा और यूएस के साथ मिलकर, ठीक है, यूएस में ही किया गया है। और तीसरा जो कैंडिडेट है वो चाइनीज फर्म जैसे जिसका नाम है सिनोवैक बायोटेक के द्वारा कर दिया गया है। और ये तीनों जो वैक्सीन है ये थर्ड स्टेज तक पहुँच चुके हैं। इसके अलावा और भी वैक्सीन है वो डिफरेंट स्टेजेस तक पहुँचे हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसी वैक्सीन का आप देख सकते हैं कि इसको पहले एडमिनिस्टर करने के पहले यहाँ पे एक्सटेंसिव यहाँ पे टेस्टिंग करना ज़रूरी हो जाता है। और ऑक्सफोर्ड का ही अगर आप देखिएगा तो यह अगर फाइनल स्टेज में देख रहे हैं तो यहाँ पे मोर देन थाउजेंड पीपल जो है इसके इनिशियल ट्रायल्स में आए थे। और वही ये बताया जा रहा है कि अभी प्रेजेंट सिनारियो में तीस हज़ार पीपल को डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में एक तरह से टेस्ट किया करना बाकी है और सिक्सटीन हंड्रेड जो है वो एक तरह से इंडिया के अंतर्गत ही है। ठीक है, तो अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि वैक्सीन रिसर्च अगर आप देखिएगा तो काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस हुआ है इसके अंतर्गत। और 1950 से अगर कंपेयर करिएगा तो उस टाइम पे थाउजेंड्स ऑफ चिल्ड्रन जो है वहाँ पे माइल्डर फॉर्म ऑफ पोलियो से एक तरह से ग्रसित थे। और फिर वही है कि इनको एक तरह से मतलब जो भी रिसर्च वगैरह किया गया, रिसर्च वगैरह करने के बाद हम लोगों ने वैक्सीन को एक तरह से डिज़ाइन कर लिया था। तो ये पॉइंट हो गया।
अब यहाँ पे वही बताया जा रहा है कोविड नाइन्टीन जो है वो एक नया वायरस है, तो वही इसके लिए हमें और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है एक नया वैक्सीन बनाने के लिए। इसके अलावा 1992 का भी इन्होंने 1999 का इन्होंने पॉइंट उठाया है कि रोटा वायरस अगर वैक्सीन देखिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उनको रिकॉल कर लिया गया था क्योंकि उसके कारण काफ़ी सारा एडवर्स रिएक्शंस होने लगा था, मतलब साइड इफेक्ट्स आने लगा था, ठीक है। तो इसी रीज़न से हमें ज़रूरत याद है रखने की कि जो फ्लू वायरस है एक तरह से वो म्यूटेट होते रहता है, बदलते रहता है, और इसलिए जो कोरोना वायरस के साथ जो हमारी विक्ट्री है वो हो सकता है कि बहुत ही शॉर्ट लिव्ड हो। तो हमने सारे एडिटोरियल का डिस्कशन देख लिया। अब आप यहाँ पे देख लो जो क्वेश्चन UPSC का है, अब आप इसको कुछ नहीं करना, आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करिए, इस क्वेश्चन को पढ़िए और फिर कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए। कमेंट सेक्शन में ही मैं आपको बता दूंगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो हमने जितने भी इंपॉर्टेंट Editorials है उसका डिस्कशन अच्छे तरीके से कर लिया, और स्पेशली जो 370 वाला आर्टिकल था तो वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के हिसाब से भी, क्योंकि आज जो है वो हम लोग जानते हैं कि एनिवर्सरी है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। और इसके अलावा आप लोगों को कल जो है वो न्यूज़ एनालिसिस का वीडियो नहीं मिला था, तो आज आपको आ, मतलब इवनिंग के टाइम पर ही मैं दूंगा आपको जो वीडियो है, और मैं कोशिश करूँगा कि मैं दोनों वीडियोज़ को क्लब कर दूँ, that is कल का जो टॉपिक्स है उसको और साथ के साथ आज का टॉपिक है उसको क्लब करके मैं आज आपको दे दूँगा। तो आपका ऐसा नहीं है कि कोई भी टॉपिक जो छूटेगा, जो हमेशा से हम लोग करते आए हैं, कोई भी टॉपिक छूटना नहीं चाहिए, तो वो हम लोग आज हम लोग कवर कर लेंगे। और हो सकता है कि आईआर का वीडियो आपको थोड़ा ज़्यादा लेट मिले क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि मैं जितनी जल्दी हो सके आपको दे दूँ। तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग रैप अप करते हैं। So thank you so much for watching.